नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस नए वीडियो में। मैं बात कर रहा हूँ bpsc headmaster vacancy 2024। BPSC के द्वारा अभी तक जितना फॉर्म आया था, जो कि अलग-अलग तरह का फॉर्म आया था, जैसे कि bpsc का एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट पे आया था, bpsc का टीचर के लिए फॉर्म आया था, जो नॉर्मल टीचर मतलब जो six to eight, one to five या एट नाइन टेन अलेवन ट्वेल्व इस टाइप से फॉर्म आया था bpsc के द्वारा। मगर अब जो फॉर्म निकल के आया है वो है bpsc के द्वारा हेड मास्टर का फॉर्म है, जो कि आपको इसी बीच में मतलब आपको सेकंड आप ये मतलब आपको जो इसका डेट इशू डेट जो हुआ है ये आपको हुआ है, ये आपको तारीख यहाँ पर 2 मार्च को मतलब आया है इसका नोटिफिकेशन कि जो है इस टाइप का फॉर्म अभी आने वाला है bpsc headmaster का। और ये जो है इसमें किस टाइप के कैंडिडेट फॉर्म भर सकते हैं और इसमें आपको पेमेंट क्या लगेगा और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है इसमें सीट कितना है, ये सब के बारे में बताएंगे और ये भी बताएंगे कि इसमें प्रोसेस क्या है, ठीक है। तो अब वीडियो को आगे करने से पहले आप लोग थोड़ा सा लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर कर दीजिएगा, ताकि इससे मुझे थोड़ा सा और हौसला बढ़ता रहे कि मैं इस टाइप का वीडियो जल्द से जल्द बना के आपके लिए पेश करता रहूँ, डालता रहूँ। Thank you दोस्तों। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, थोड़ा पहले समझ लेते हैं यहाँ पे क्या दिया गया है कि शैक्षणिक योग्यता का अनिवार्य, यहाँ से सबसे पहले समझ लीजिएगा, भारत का नागरिक हो तथा बिहार राज्य के निवासी हो, मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से कम से कम 50% अंकों के साथ स्नातकोत्तर उत्तीर्ण हो, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग, दिव्यांग महिला एवं आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए न्यूनतम निर्धा-, निर्धारित अंक में 0.5 मतलब 0.5% के छूट दी जाएगी। मौलाना मजहरुल हक अरबी एवं फारसी विश्वविद्यालय पटना, बिहार राज्य मदरसा शिक्षा बोर्ड द्वारा प्रदत्त फाजिल की डिग्री एवं कामेश्वर सिंह दरभंगा संस्कृत विश्वविद्यालय द्वारा प्रदत्त आचार्य का डिग्री को स्नातकोत्तर से समतुल्य माना जाएगा, ठीक है। तो चलिए इसके बारे में ये मतलब नोटिफिकेशन यहाँ पर दे दिया गया है। और यहाँ पे जो मैंने पेमेंट के बारे में बताया कि जनरल के जो भी कैटेगरी जो जनरल में आते हैं वो 750 का पेमेंट कट-, कटेगा उनका, S C S T P W candidate को 200 रुपया और candidate has to deposit 200 as a biometric fee to for each post, ठीक है। ये जो पोस्ट है उसके लिए इसमें भी पोस्ट दिया जाएगा कि किस किस के मतलब स्कूल में रहेगा इसके लिए, तो इसके लिए पोस्ट का भी 200 रुपया ईच पोस्ट लगेगा, ठीक है। चलिए फीमेल यहाँ पर ध्यान दीजिएगा बात, S C S T P W और फीमेल मतलब ये तीनों कैटेगरी और फीमेल का पेमेंट 200 रुपये ही कटेगा दोस्तों। जनरल भी होगा तभी 200 ही पेमेंट कटेगा, क्योंकि आप लोग तो जानते हैं bpsc का जो भी कैंडिडेट फॉर्म भरे होंगे तो उसमें ऑप्शन था कि आपको वहाँ पे जो मेल फीमेल और एस सी एस टी वाला ऑप्शन पे क्लिक करना था यस या नो। तो यहाँ पे यस करते थे तो आपका क्या होता था, दो से अगर नो कर देते थे तो आपको पेमेंट जो होता था वो ज़्यादा करता था। तो चलिए यहाँ पे देखते रहिए आप लोग, थोड़ा सा मैं नोटिफिकेशन पढ़ पढ़ के आपको थोड़ा समझा दूँ। मान्यता प्राप्त संस्था से B Ed, B Ed, B S S C Ed उत्तीर्ण हो। दूसरा है वर्ष 2012 या उसके बाद नियुक्त शिक्षक हेतु शिक्षक पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण हो। ये जो मैं नोटिफिकेशन बता रहा हूँ आपको, ये सब उनको एलिजिबिलिटी चाहिए, उनको ये चाहिए जब हम फॉर्म भरेंगे तो, ठीक है। उक्त प्रावधान 2012 या उसके बाद नियुक्त जिला परिषद नगर निकाय अंतर्गत नियुक्त शिक्षकों पर लागू हो, ठीक है। वर्ष 2012 से पूर्व नियुक्ति पंचायती राज नगर निकाय संस्था अंतर्गत नियुक्त शिक्षकों के लिए दक्षता परीक्षा में उत्तीर्णता आवश्यक हो। उसके बाद विभिन्न बोर्डों यथा सीबीएसई, आईएससी, बीएसईबी से संबंधित विश्वविद्यालयों में कार्यरत शिक्षकों के लिए दक्षता परीक्षा पात्रता परीक्षा का प्रावधान लागू नहीं होगा, ठीक है। तो ये चीज़ जो नोटिफिकेशन है मैंने आपको थोड़ा सा पढ़ के बताया है, इससे जुड़ी और जो आपको जानकारी चाहिए होगी तो आप इसका नोटिफिकेशन भी पढ़ सकते हैं, जो कि आपको फास्ट जॉब के साइट पे भी मिल जाएगा। तो दोस्तों <coughs> यहाँ पे दिया गया है राज्य सरकार विश्वविद्यालय में पंचायती राज संस्था, जो कि अनुभव मांग रहा है, जो अनुभव मतलब एक्सपीरियंस कह सकते हैं आप उनको। तो यहाँ पे क्या दिया राज्य सरकार विश्वविद्यालय, सॉरी राज्य सरकार विद्यालय में पंचायती राज, राज्य सरकार विश्वविद्यालय में पंचायती राज संस्था एवं नगर एवं निकाय तथा अंतर्गत माध्यमिक शिक्षा के पद पर न्यूनतम आठ वर्ष की लगातार सेवा। सीबीएसई, आईसीएसई, बीएसईबी से अस्थायी संबद्धता प्राप्त विश्वविद्यालय में माध्यमिक शिक्षक के पद पर न्यूनतम बारह वर्ष की लगातार सेवा, ठीक है। ये सब एक्सपीरियंस की बात मैं बता रहा हूँ, ये सब थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। इसके बाद राज्य सरकार विश्वविद्यालय में पंचायती राज संस्था एवं नगर निकाय संस्था अंतर्गत उच्च माध्यमिक शिक्षक के पद पर न्यूनतम चार वर्ष की लगातार सेवा। इसके बाद सीबीएसई के द्वारा आईसीएस द्वारा बीएसईबी के अस्थायी संबद्धता प्राप्त विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय में उच्च माध्यमिक शिक्षक शिक्षक के पद पर न्यूनतम दस वर्ष की लगातार सेवा। तो ये इनका अनुभव है, ये इनका एक्सपीरियंस है कि ये इनको चाहिए। अगर आप जो भी कैंडिडेट होंगे, जो भी सर या जो भी मैडम इस वीडियो को देख रहे होंगे, तो ये उनको अनुभव चाहिए है, तो वो जो उनका एक्सपीरियंस होगा वो तो उन्हीं को पता होगा जो यहाँ पे ये मांग रहा है, ठीक है, जहाँ मेरे पास क्या एक्सपीरियंस है।
तो इस वीडियो में मैं वही आपको थोड़ा क्लियर करना चाहता हूँ कि इस ये फॉर्म अगर आप भरते हैं तो आपको एक्सपीरियंस क्या मांगेगा और ये क्या चाहिए। आप अगर नोटिफिकेशन को पढ़ना चाहते हैं तो या तो आप वीडियो को पॉज करके भी पढ़ सकते हैं, या तो आप फास्ट जॉब के साइट पे भी जाके आप यहाँ से इसका नोटिफिकेशन, इसके वीडियो, इसका जो ये नोटिफिकेशन दिया हुआ है डाउनलोड नोटिफिकेशन से भी आप पढ़ सकते हैं। अब यहाँ पे जो सीट दिया गया उसको थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे कैटेगरी दिया गया कि अनरिजर्व में तेरह सौ चालीस, ई डब्ल्यू एस में पाँच सौ छिहत्तर, एस सी में बारह सौ तिरासी, एस टी में एक सौ अट्ठाईस, ई बी सी में पंद्रह सौ पचानवे, पी सी में ग्यारह सौ उनचालीस। टोटल आपको छः हज़ार इकसठ सीट है। Bihar head master pay scale salary salary यहाँ पे thirty five thousand and the estimate allowance payable by the state government from the time to time. यहाँ पे भी समझ गए होंगे। चलिए, इसका जो लिंक है वो आपको ग्यारह तीन दो हज़ार चौबीस को एक्टिवेट हो जाएगा और इसका जो फॉर्म भराने का डेट है उसी दिन से आप इसको फॉर्म भर सकते हैं, जो कि आपको ग्यारह तारीख तीसरा महीना दो हज़ार चौबीस को हो जाएगा। जो भी कैंडिडेट, जो भी मैडम या सर है, अगर वीडियो देख रहे हैं, उनको नोटिफिकेशन पढ़ने में ऊपर से समझ में नहीं आ रहा और अच्छा से नोटिफिकेशन पढ़ना है तो यहाँ पर देखिए डाउनलोड नोटिफिकेशन लिखा हुआ है, क्लिक here to notification पे क्लिक करिएगा ना तो इसका फुल नोटिफिकेशन खुल के आपको सामने आ जाएगा। कुछ इस तरीका से इसका पीडीएफ खुल जाएगा। तो आपको जो भी नोटिफिकेशन पढ़ना होगा इससे रिलेटिव, जो कि आठ पन्नों में है, आठ पेज में दिया गया है, तो आप अच्छा से इसका स्क्रॉल करके पहले पढ़ लीजिए कि आपका, आपका क्या एक्सपीरियंस है, क्या एलिजिबिलिटी है मांग रहा है, तब जाके आप इस फॉर्म को ग्यारह तारीख से फॉर्म भर सकते हैं। जो भी मैडम या सर भरना चाहते हैं वो अपना डॉक्यूमेंट अभी से ही तैयार कर ले ताकि उनको फॉर्म भरने में किसी प्रकार की परेशानी नहीं होगी। धन्यवाद।